हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल civilengineerworks में, जहां मैं आज आपको बताऊंगा column Erection के बारे में। ठीक है, जब हम कॉलम इरेक्ट करते हैं तो हमें सबसे ज़्यादा चीज़ें क्या देखनी है। तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो एक आदमी है वो प्लम बॉब से, इसे हम कहते हैं प्लम बॉब कहते हैं, ये सेंटरिंग मेजर कर रहा है कि ये जो सेंटर पे है कॉलम की नहीं है, कि एक तरफ टिल्ट है कि नहीं है, तो वो चीज़ चेक करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे प्लम बॉब लगा हुआ है, तो उससे वो उसकी जो सेंटरिंग है वो देख रहे हैं कि वो सेंटर में है कि नहीं है। ठीक है, तो इसी तरह सब और, और सबसे अच्छा बेटर चीज़ है कि आप जब कॉलम कास्ट करने लगो तो आप स्टार्टर से स्टार्टर और पेडेस्टल बना लो। तो जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया हुआ है कि स्टार्टर्स और पेडेस्टल क्यों बनाते हैं, उनका इंपॉर्टेंस क्या है, तो वो उनका यही इंपॉर्टेंस है कि वो सेंटरिंग और अलाइनमेंट ऑफ कॉलम, ताकि कॉलम की verticality मेंटेन रहे। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जब आप एक सेंटरिंग करते हो कॉलम की, इरेक्ट करते हो। अब कुछ कॉलम जो है हमारे वो इरेक्ट हो चुके हैं साइट पे, तो अब इसके बाद हमें देखना है कि वो कॉलम, अ, किस शेप में है, कहीं वहाँ पर सेग्रीगेशन तो नहीं है, कहीं वहाँ पर ब्लीडिंग या फिर कुछ ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। ठीक है, तो कहीं अभी बन रहा है और कहीं नहीं बन रहा है। ये नीचे आप जो फाउंडेशन देख रहे हो, इस पर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि क्या प्रॉब्लम हुई है और यहाँ से तरफ से सेटल क्यों हुई है। ठीक है, अब कॉलम की बात कर लेते हैं। तो कॉलम में जो चीज़ें हमें देखनी है कि वहाँ पे सेग्रीगेशन हुई तो नहीं है। और अब हमारी जब कॉलम इरेक्ट हो गए हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जो हमारे गनी बैग्स होते हैं, जूट बैग्स होते हैं, वो हमें यहाँ पे लगाने हैं। जैसे कि यहाँ पे अभी टेम्परेचर्स, गर्मियों के टाइम है, तो जो क्योरिंग है वो इंपॉर्टेंट होती है इनको देने के लिए। क्योरिंग पेड्स, क्योरिंग करने से मतलब वाटर देने से जो कंक्रीट है वो हमारी ज़्यादा स्ट्रेंथ लेता है। तो अब हम यहाँ पे पहले गनी बैग्स का यूज़ करेंगे। हमने गनी बैग्स लगाने हैं इन कॉलम पे जो भी इरेक्ट हो चुके हैं। ठीक है, उसके बाद हमने इनको देखना है कि इनकी शेप एंड साइज़ कैसा आ रहा है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है इनमें, कोई जैसे सेग्रीगेशन होती है, कोई एग्रीगेट्स आ रहे हैं कि, कि आ रहे हैं, तो उस पर हम मेंटेनेंस क्या कर सकते हैं, क्या चीज़ें हैं वो क्या नहीं है। तो यहाँ पे बारिश हुई है, थोड़ा पानी रुका हुआ है। अब मैं आपको कॉलम के बारे में दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो थोड़ा थोड़ा यहाँ पे क्या हुआ है, सेग्रीगेशन हो गई है, तो ये हमें रिपेयर करना पड़ेगा। इसके दो ही ऑप्शन है, या तो प्लास्टर कर सकते हो या तो आपको कॉलम वापस वहाँ से तोड़ के वापस इरेक्ट करना हो, पर उससे खर्चा होगा। तो आप कॉलम, इसकी प्रॉब्लम क्या थी सबसे पहले, ये इसलिए हुआ था क्योंकि हमने वाइब्रेटर का यूज़ ढंग से नहीं किया था। अगर हमने वाइब्रेटर का यूज़ ढंग से किया होता तो सेग्रीगेशन नहीं होती। ठीक है, प्लस सेग्रीगेशन तभी भी होती है जैसे इन्होंने, आप देख रहे हो फर्मा जो लगाए हुए हैं, प्लेट्स लगाई हुई हैं, तो जब इन्होंने कंक्रीट पोर किया था तो ज़्यादा हाइट से गिराया था। जो I S code जो कहता है, जो मैक्सिमम हाइट है कंक्रीटिंग के लिए वो 1.5 मीटर्स होती है, यानी 150 सेंटीमीटर। इतनी इससे ऊपर हाइट से गिराने से सेग्रीगेशन और ब्लीडिंग हो सकती है। तो वो चीज़ हमें फॉलो करनी चाहिए as a site engineer, as a civil engineer आपको ये पता होना चाहिए कि कभी भी आप कंक्रीटिंग या casting का काम चल रहा है तो वहाँ पे आपको जो कंक्रीट पोर कर रहा है लेबर, तो वो उसकी हाइट देखनी है कि वो ज़्यादा ऊंचाई से तो नहीं फेंक रहा है। तो जैसे यहाँ पे कॉलम्स का साइज़ बड़ा है तो इकट्ठी कंक्रीटिंग करने के कारण वहाँ पे वो साइज़ मेंटेन नहीं हुआ है, तो इसकी वजह से सेग्रीगेशन से आई है। लेटर ऑन ये क्रैक में भी हो सकते हैं, बट अगर हम इसको स्टार्टिंग में रोक सक, रोक लें तो बहुत फ़ायदा हो सकता है। एज ए इंजीनियर और साइट इंजीनियर आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब जैसे हमारी प्लिंथ बीम कास्ट हो रही है, हम यहाँ पे सॉइलिंग का काम भी करेंगे, तो साथ साथ में सॉइलिंग का काम भी हो रहा है। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे हमने बड़े बड़े एग्रीगेट्स पत्थर का यूज़ किया हुआ है सॉइलिंग के टाइम में। अब जब इसके ऊपर casting होगी, जब फ्लोरिंग होगी इसके ऊपर, जब हम कंक्रीट बिछाएंगे तो कंक्रीट बिछाने से पहले आपको याद रखना है, जहाँ पे भी आप ये पत्थर का यूज़ करो, जहाँ पे हम इसको सॉइलिंग कहते हैं, उसके तीन दिन बाद आपको कंक्रीटिंग करनी है। क्योंकि जैसे बारिश होती है तो जितनी सेटलमेंट होनी होगी, कॉलम का जितना वेट आना होगा वो इस पे आ जाएगा। तो उसकी वजह से क्योंकि जितनी हमारी सॉइल सेटलमेंट हो सकेगी वो हो जाएगी। और सॉइल सेटलमेंट इस टाइम पे इसलिए ज़रूरी है क्योंकि बाद में हमारी जो क्रैक्स हैं वो फ्लोर एरिया प्लिंथ बीम पे ना आए। तो इससे क्या होगा, जितने भी एयर वॉइड्स होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे, जो हमारी पोर वाटर प्रेशर है वो ख़त्म हो जाएगा और सॉइल जितना हो सके उतनी सेटल हो जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो don't forget to hit that subscribe button, ताकि मेरी सारी ऐसी मज़ेदार और amazing videos as a site engineer, as a civil engineer जो आपको पता होनी चाहिए वो आपके पास सबसे पहले पहुंच सकें। और सबसे पहले पहुंचने के लिए आपको बेल नोटिफिकेशन बटन दबाना ना भूलें, ताकि मेरी सारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक जहाँ पे मैंने आपको column Erection के बारे में बताया, प्रिकॉशंस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.